हाय गाइस, स्वागत है आपका अपना चैनल PANTHER11। और इस वीडियो में हम बात करेंगे NBA BASKETBALL का। ये सीजन 22 स्टार्ट हो गया है। मैच जो ये 24 अक्टूबर को ये मैच खेला जाएगा, Cleveland Vs Washington के साथ ये मैच खेला जाएगा। मैच काफ़ी इंपॉर्टेंट होने वाला है, इसलिए वीडियो को बिल्कुल भी स्किप मत कीजिएगा, क्योंकि आपको मिलने वाला है fully deeply analysis GL plus SL का। और गाइस, आप अगर स्किप करते हो तो आपको पता नहीं चल पाएगा कि किस प्लेयर को आपको जीएल में पिक करना है और किसको एसएल में पिक करना है, क्योंकि आपको फुल्ली डीपली एनालिसिस मिलने वाला है। गाइस, वीडियो को आगे बढ़ने से पहले आपको ये बता दें, आपने हमारे Telegram Channel को ज्वाइन नहीं किया तो ज्वाइन कर लीजिए, क्योंकि फाइनल टीम आने वाली है हमारे Telegram Channel पे। और मैच से रिगार्डिंग जो भी इन्फॉर्मेशन लाइनअप वगैरह सारे हमारे Telegram Channel पे प्रोवाइड कर दिए जाएंगे, इसलिए बिल्कुल भी मिस मत कीजिएगा और ज्वाइन कर लीजिएगा हमारा Telegram Channel, क्योंकि यहाँ पे मिलती है आपको फ्री टीम। और करंट के जो भी मैचेस चले सभी की यहाँ पे टीम फ्री प्रोवाइड की जाती है। अच्छे विनिंग के साथ हमारी 80 टू 90% विनिंग रेशियो, आप जाके स्क्रॉल करके विनिंग स्क्रीनशॉट चेक कर सकते हो। फिर ज्वाइन कर लेना, सर्च कर लेना at the rate panther eleven A B C और ज्वाइन कर लेना हमारे Telegram Channel को। या आपको कमेंट सेक्शन में ये लिंक पिन मिलेगा हमारे Telegram Channel का, डायरेक्ट ज्वाइन कर सकते हो, या आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन में लिंक मिलेगा, आप डायरेक्ट हमारे Telegram Channel को ज्वाइन कर सकते हो। और गाइस, अभी तक आप हमारे यूट्यूब चैनल पर नए हो तो प्लीज़ वीडियो को लाइक कर देना और चैनल को सब्सक्राइब कर देना, क्योंकि आने वाले वीडियोज़ का नोटिफिकेशन आप तक पहुँच सके। और गाइस, इस वीडियो में आगे बात करते हैं। सबसे पहले बात करते हैं Cleveland की टीम की टीम प्रीव्यू की बात करते हैं। तो इनकी तरफ से जो स्टार्टिंग फाइव प्लेयर्स रहने वाले कल के मैच में उसकी बात करते हैं। तो डोनोवन जो डायल मिचेल है, ये आपको मिचेल जो है स्टार्ट करते हुए नजर आएंगे, आपको पॉइंट गार्ड से प्ले करते हुए नजर आएंगे। तो बहुत अच्छे प्लेयर्स हैं, तो अपने टीम में जरूर इनको डी मिचेल को ट्राई कर लेना। और गाइस, बात करते हैं इसाक ओकोरो की, तो ये आपको शूटिंग गार्ड से प्ले करते हुए नजर आएंगे। और क्रिस लेवर्ट की बात करें, ये आपको स्मॉल फॉरवर्ड से प्ले करते हुए नजर आएंगे। इवान मोलवी की बात करें, ये आपको मोबली जो है आप पावर फॉरवर्ड से प्ले करते हुए नजर आएंगे। और जरेट एलन की बात करें तो जे एलन आपको सेंटर से प्ले करते हुए नजर आएंगे। गाइस, बात करते हैं आपको जो इनके बेंच प्लेयर रहने वाले हैं उनकी बात करते हैं। तो Cleveland की तरफ से जो बेंच प्लेयर रहने वाले हैं केविन लॉब, जो आपको पावर फॉरवर्ड से बेंच से प्ले करते हुए नजर आएंगे, अच्छे प्लेयर्स है। और लेमर स्ट्रिप्स की बात करें, आपको शूटिंग स्मॉल फॉरवर्ड से प्ले करते हुए नजर आएंगे बेंच से। और रोल नेटो की बात करें, आपको पॉइंट से प्ले पॉइंट गार्ड से प्ले करते हुए नजर आएंगे। और केडी ओस्मान की बात करें, आपको पावर फॉरवर्ड से बेंच से प्ले करते हुए नजर आएंगे। और रॉबिन लोपेस की बात करें, सेंटर से प्ले करते हुए नजर आएंगे। गाइस, बात करते हैं Cleveland की तरफ से जो प्लेयर्स आउट रहने वाले कल के मैच में उसकी बात करते हैं। तो इनके तरफ से जो आउट रहने वाले हैं वह डेरियस गार्लैंड, जो कल के मैच में हो सकते हैं कल के मैच में आउट रहे, बट मोस्टली चांसेस है कि फिफ्टी फिफ्टी चांसेस है कल के मैच में, क्योंकि जीटीडी है, गेम टाइम डिसीजन इनका होगा, आउट भी हो सकती है, न भी आउट हो सकते हो। और बट ये जो है डायलन विंडर, ये विंडलर कल के मैच में आउट नजर आएंगे, जो पॉइंट गार्ड से प्ले करते हैं। और रिक्की रूबियो आपको कल के मैच में आउट नजर आएंगे। गाइस, बात करते हैं लास्ट मैच की बॉक्स स्कोर प्रीव्यू की बात करते हैं। तो आपको Cleveland की तरफ से जो बॉक्स स्कोर की बात करते हैं तो इनके तरफ से डायल मिचल जो स्टार्ट करने आए थे, इनके तरफ से जो फोर्टीन मिनट्स इन्होंने प्ले किया हुआ था और थर्टी टू पॉइंटर इन्होंने कलेक्ट किया हुआ था, नाइन रिबाउंड्स था, एट असिस्ट था इनका और एक स्टील था। काफ़ी अच्छा परफॉर्म किया था इन्होंने, थ्री पॉइंटर वगैरह बहुत अच्छा कलेक्ट किया था और इनके सभी पॉइंटर कलेक्ट भी हो गए थे और थ्री पॉइंटर ये शूटर भी है, तो अपने टीम में जरूर इनको डी मिचेल को ट्राई कर लेना क्योंकि ये बहुत अच्छे प्लेयर्स है, तो इनके साथ आप कैप्टनसी वाइस कैप्टनसी भी जा सकते हो। सी लिवर्ट की बात करें तो सी लिवर्ट भी अच्छे बैकअप के लिए अच्छे प्लेयर्स है, आपको थर्टी थ्री मिनट्स ये भी प्ले किए थे, फोर्टीन पॉइंट इन्होंने कलेक्ट किया हुआ था, फोर रिबाउंड्स था इनका और एट असिस्ट था, एक स्टील और एक ब्लॉक था। जे एल एन की बात करें, जे एल एन ने twenty nine point minutes play किया हुआ था, एक इन, एट इनका पॉइंट्स था और सिक्स रिबाउंड था, दो असिस्ट था, एक ब्लॉक था इनका। गाइस बात करते हैं अकोबरो की, तो अकोबरो जो है ट्वेंटी सेवन मिनट प्ले किया था, दो इनका पॉइंटर था, एक रिबाउंड था। और गाइस बात करते हैं ई मोबली की, तो ई मोबली ये ट्वेंटी फाइव मिनट्स खेले थे और इनका जो सिक्सटीन पॉइंट था, थ्री रिबाउंड, एक असिस्ट, एक ब्लॉक और एक स्टील था। गाइस बात करते हैं बेंच से प्ले करने आते सी उस्मान जो आपको ट्वेंटी सिक्स मिनट प्ले किया हुआ था और इन्होंने फिफ्टीन पॉइंटर, दो रिबाउंड, फोर असिस्ट कलेक्ट किया हुआ था। गाइस के लॉब की बात करें तो के लॉब बेंच से प्ले करने आए थे और इनका जो था पॉइंट ट्वेंटी थ्री मिनट इन्होंने प्ले किया हुआ था और फिफ्टीन पॉइंट और ट्वेल्व रिबाउंड इन्होंने कलेक्ट किया हुआ था, फोर असिस्ट था, एक ब्लॉक था। और गाइस बात करते हैं बी लोपेस की, तो बी लोपेस बेंच से प्ले करने आते हैं और सिक्सटीन मिनट इन्होंने प्ले किया हुआ था और ट्वेल्व रिबाउंड था, थ्री असिस्ट था और एक ब्लॉक था इनका। और आर नेटो की बात करें तो आर नेटो पंद्रह मिनट प्ले किए हुए थे, छः रिबाउंड, छः पॉइंट था इनका, फोर रिबाउंड था, फोर असिस्ट और एक इनका स्टील था। डी वे, वेट जो है फोर मिनट ही प्ले किए, कम चांस इनको मिला था, बट आप चाहो तो क्रेडिट मैनेज के लिए इनको ट्राई कर सकते हो। बट और एल एस टी लास्ट के मैच में फोर मिनट ही खेले थे और एक रिबाउंड इन्होंने कलेक्ट किया हुआ था। गाइस बात करते हैं आपको वाशिंगटन टीम की टीम प्रीव्यू की बात करते हैं तो इनके तरफ से वाशिंगटन विजार्ड की तरफ से जो स्टार्ट करने वाले हैं कल के मैच में उसकी बात करते हैं। मोंटी मॉरिस जो आपको पॉइंट गार्ड से प्ले करते हुए नजर आएंगे, ब्रैडली विल्स जो आपको मेन प्लेयर्स आपको शूटिंग गार्ड से प्ले करते हुए नजर आएंगे और डेनी एडजीवा की बात करें आपको स्मॉल फॉरवर्ड से प्ले करते हुए नजर आएंगे। काइल कुजमा की बात करें पावर फॉरवर्ड से प्ले करते हुए नजर आएंगे और क्रिस टॉप्स जो पोर्जलिंग है ये आपको सेंटर से प्ले करते हुए नजर आएंगे। गाइस बात करते हैं बेंच प्लेयर की, तो वाशिंगटन की तरफ से जो कल के मैच में बेंच प्लेयर रहने वाले हैं वो डेनाइल गैफरॉड जो आपको सेंटर से प्ले करते हुए नजर आएंगे और आर हचिमुरा जो आपको स्मॉल फॉरवर्ड से प्ले करते हुए नजर आएंगे। और गाइज डिलियो राइट की बात करें आपको शूटिंग गार्ड से प्ले करते हुए नजर आएंगे और विली बार्टन की बात करें आपको शूटिंग गार्ड से प्ले करते हुए नजर आएंगे। एंथोनी गिल की बात करें आपको सेंटर से प्ले करते हुए नजर आएंगे। और गाइस बात करते हैं वाशिंगटन की तरफ से, वाशिंगटन विजार्ड की तरफ से जो आउट रहने वाले प्लेयर्स है कल के मैच में, when non carry जो जीटीडी रहने वाले हैं कल के मैच में हो सकता है प्ले भी कर सकते हैं नबी, क्योंकि गेम टाइम डिसीजन इनका है, सेंटर से प्ले करते हैं। और कॉरी क्रिस्पट जो कल के मैच में अनअवेलेबल रहेंगे, आउट रहेंगे, ये शूटिंग गार्ड से प्ले करते हैं। गाइस बात करते हैं वाशिंगटन विजार्ड की जो लास्ट मैच की बॉक्स स्कोर प्रीव्यू रही है तो उसकी बात करते हैं।
तो इनके तरफ से जो स्टार्ट करने आए थे बी बिल, जो आपको 37 मिनट्स प्ले किया होता है, 90 पॉइंट्स इन्होंने कलेक्ट किया होता है, एक रिबाउंड था, एक असिस्ट था, एट असिस्ट और दो ब्लॉक था। बहुत अच्छा परफॉर्म किया, बहुत अच्छे प्लेयर्स भी है लास्ट मैच इनका, बट कोई खास परफॉर्म नहीं, तो इनके परफॉर्म के मुताबिक ये आपको forty forty five to fifty five points पर मैच इनका रहता है, तो ये आपको अच्छे पॉइंट्स दे सकते हैं। के कुजमा की बात करें, ये लास्ट मैच इनका बहुत अच्छा परफॉर्म रहा, अपने टीम में इनको ट्राई कर लेना क्योंकि ये भी अटैकिंग खेल रहे थे, थ्री पॉइंट इनका भी कलेक्ट लास्ट मैच बहुत बेहतरीन हुआ था, आपको रिबाउंड भी करते हुए नजर आए थे। के पोर्जलिन की बात करें, ये आपको सेंटर से प्ले करते हुए नजर आएंगे और ये आपको डिफेंसिंग भी करेंगे, आपको हो सकता है पॉइंटर से भी पॉइंट देंगे, ब्लॉक और स्टील करते हुए नजर आएंगे। तो के पोर्जलिंग भी अच्छे ऑप्शन है, आप चाहो तो सेंटर से प्ले कर सकते हो, बट क्रेडिट मैनेज के लिए आप चाहो तो इनको ड्रॉप कर सकते हो क्योंकि क्रेडिट का थोड़ा सा इशू है। अगर क्रेडिट आपके पास रहती है तब इनको पिक करना, अदरवाइज इनको ड्रॉप करके आप मोंटी कार्लोस जो स्टार्ट करेंगे पॉइंट गार्ड से, इनका भी परफॉर्मेंस बहुत बढ़िया रहता है। मोंटी कार्लोस भी अटैकिंग खेलते हैं और इनका भी जो कलेक्ट हो जाते हैं पॉइंटर वगैरह तो आपको अच्छे खासे पॉइंट्स दे सकते हैं। डी एडजिबा की बात करें, ट्वेंटी थ्री मिनट्स इन्होंने प्ले किया हुआ था और गाइस इनका सिक्स पॉइंट था और रिबाउंड्स इनका टेन था। असिस्ट की बात करें, फोर असिस्ट और एक स्टील, एक इनका ब्लॉक था। तो डी एडजिबा भी अच्छे ऑप्शन है, कम क्रेडिट में अवेलेबल है, तो अपनी टीम में चाहो तो इनको भी ट्राई कर सकते हो। वहीं बेंच से प्ले करने आते हैं आर हचीमोरा, जो आपको 24 मिनट्स प्ले किया हुआ था और 12 पॉइंट कलेक्ट किया हुआ था, फोर रिबाउंड था, एक असिस्ट था। तो ये भी अच्छे ऑप्शन है, आपको साढ़े सात क्रेडिट में अवेलेबल है, तो आप चाहो तो इनको भी डी हची आर हचीमोरा को अपनी टीम में ट्राई कर लेना। डी राइट की बात करें, ट्वेंटी टू मिनट इन्होंने प्ले किया हुआ था, सिक्स पॉइंटर, तीन रिबाउंड, फोर असिस्ट, एक ब्लॉक और तीन इनका स्टील था। अच्छे ऑप्शन है, तो डी राइट के भी साथ आप जा सकते हो, बेंच से प्ले करते हैं। डी गैफरॉट की बात करें, ये एटीन मिनट प्ले किया हुआ था, दो रिबाउंड था इनका, दो पॉइंट था, एक ब्लॉक एक स्टील था। तो ये थोड़ा सा डिफेंसिंग कल के मैच में डिफेंसिंग के लिए हो सकता है, आज के भी मैच में डिफेंसिंग के लिए, तो इनको जीएल टीम में ट्राई कर लेना, बाकी आप चाहो तो इनको एसएल टीम में ड्रॉप कर सकते हो। वहीं डब्ल्यू विली वाटन की बात करते हैं, विली वाटन अच्छे प्लेयर्स हैं, लास्ट मैच इनका परफॉर्मेंस एज ए डिफेंसिंग खेल रहे थे, बट इनका परफॉर्म कोई खास नहीं रहा था, बट वैसे प्लेयर्स नहीं है, ये आपको thirty five to thirty thirty to thirty five points easily दे सकते हैं। तो इनको चाहो तो आपका क्रेडिट मैनेज होता है तो विली बार्टन को अपनी टीम में ट्राई कर लेना, अदरवाइज इनको ड्रॉप कर देना। ए गिल जो आपको क्रेडिट मैनेज के लिए ठीक ठाक प्लेयर्स है, तो अपने टीम में ए ए गिल को क्रेडिट मैनेज के लिए पिक कर सकते हो। एलेवन मिनट इन्होंने लास्ट मैच प्ले किया हुआ था और इन्होंने दो पॉइंट, एक रिबाउंड, एक असिस्ट कलेक्ट भी किया हुआ था। तो गाइस बात करते हैं एसएल टीम और जीएल टीम टीम एनालिसिस की बात करते हैं, आप कैसे टीम बनाएंगे अपना जीएल प्लस एसएल और किस प्लेयर को अपनी टीम में पिक करना है उसकी बात करते हैं। तो सबसे पहले बात करते हैं पॉइंट गार्ड से। तो पॉइंट गार्ड से आपको स्टार्ट करते हुए नजर आएंगे। कल के मैच में ही आपको जी गार्डनर आउट नजर आएंगे और गाइस are Rubio जो आपको कल के मैच में ये भी आउट नजर आएंगे। और गाइस बात करते हैं आर नेटो बेंच से प्ले करते हुए नजर आएंगे। बी बेल की बात करें स्टार्ट करते हुए नजर आएंगे, तो बी बेल को अपने पॉइंट गार्ड से ट्राई कर लेना। मोंटी मोरिस को भी चाहो तो अपने टीम में ट्राई कर लेना क्योंकि ये भी स्टार्ट करते हुए नजर आएंगे, तो अच्छा ऑप्शन है, तो अपने टीम में इन दोनों को चाहो तो पिक कर सकते हो। बी बिल को अपनी टीम में एज ए कैप्टनसी ट्राई कर सकते हो। और जीएल टीम में अल्टरनेट करके कैप्टनसी वाइस कैप्टनसी ट्राई कर लेना, क्योंकि ये अटैकिंग खेलते हैं, आपको पॉइंटर रिबाउंड असिस्ट सब कुछ करते हुए नजर आएंगे। गाइस बात करते हैं शूटिंग गार्ड से, तो शूटिंग गार्ड से भी अच्छे ऑप्शंस है आपके पास। डायल मिचाइल बहुत अच्छे प्लेयर्स है, डी इनका परफॉर्मेंस हमेशा से बेस्ट रहा है। और सी लिवर्ट ये भी अच्छे ऑप्शंस है, ये बैकअप के लिए रहते हैं और सेम पोजीशन से दोनों प्ले करते हैं, तो चाहो तो आप सी लिवर्ट को भी ले सकते हो और डी मिचेल को भी ले सकते हो। तो सी लिवर्ट अगर डी मिचेल थोड़ा सा ज़्यादा टाइम खेल गया तो आपको सी लिवर्ट को थोड़ा सा कम टाइम मिलेगा, तो आप चाहो तो डी मिचेल को ट्राई कर लेना और सी लिवर्ट को आप चाहो तो ड्रॉप करके आप इधर से दूसरे टीम से एक प्लेयर्स को पिक कर सकते हो। आप डब्लू राइट के साथ जा सकते हो क्योंकि ये भी अच्छे ऑप्शन है आपके लिए, या आप एक ही प्लेयर को पिक करना शूटिंग गार्ड से। और गाइस बात करते हैं डी मिचेल को भी आप चाहो तो कैप्टनसी वाइस कैप्टनसी लेके जा सकते हो, ये भी आपको इजीली फोर्टी टू फिफ्टी के बीच में आपका पर मैच इनका पॉइंट्स रहता है, तो अपने टीम में जरूर इनको ट्राई कर लेना। गाइस बात करते हैं स्मॉल फॉरवर्ड से, तो स्मॉल फॉरवर्ड से जो आपको प्ले करने आएंगे आई ओकोरो जो स्टार्ट करते हुए नजर आएंगे, ये भी बहुत अच्छे ऑप्शन है, नाइन क्रेडिट में अवेलेबल है, तो अपने टीम में चाहो तो इनको ट्राई कर लेना क्योंकि क्रेडिट की इशू है, तो अपने टीम में आई ओकोरो को अपने टीम में ट्राई कर सकते हो। एल स्टेवेंस जो लास्ट मैच इनको फोर मिनट ही चांस मिला था, तो अपने टीम में ट्राई जीएल टीम में कर लेना, बाकी एसएल टीम में इनको मत करना क्योंकि हो सकता है कल के भी मैच में इनको कम टाइम मिले तो आपको हो सकता है ये वेस्ट कम पॉइंट, अगर ये पॉइंट नहीं देते तो आपके लिए एसएल में थोड़ा सा परेशानी हो सकती है। आप चाहो तो एस स्मॉल फॉरवर्ड से जो आप पिक करेंगे आर हचिमोरा जो काफ़ी अच्छे ऑप्शन है बेंच से, ये काफ़ी अच्छे प्लेयर्स भी है और अच्छे पॉइंट और रिबाउंड असिस्ट भी कलेक्ट करते हैं, तो आर हचिमोरा को अपनी टीम में ट्राई कर सकते हो। सी क्लेपट जो कल के मैच में आउट नजर आएंगे और टी गिब्सन लास्ट मैच इन्होंने प्ले नहीं किया था। टी डिवाइस की बात करें तो T device last match play किया था क्रेडिट इशूज़ के लिए, और इनको चाहो तो आप अपने टीम में क्रेडिट मैनेज के लिए जे डिवाइस को अपने टीम में ट्राई कर सकते हो। गाइस बात करते हैं आपको पावर फॉरवर्ड से, तो पावर फॉरवर्ड से जो प्ले करने आएंगे केलोब बहुत अच्छे ऑप्शन है आपके लिए क्योंकि बेंच से अच्छे प्लेयर्स है और अपने टीम में चाहो तो इनको ट्राई कर सकते हो। सी ओस्मान भी अच्छे ऑप्शन है, ये भी बेंच से प्ले करते हैं, सेम पोजीशन से प्ले करेंगे। एम डाइकेट की बात करें तो डाइकेट भी अच्छे ऑप्शन है बट इनको कम चांस मिलेगा, तो इन दोनों को चाहो तो आप ड्रॉप करके आप चाहो तो उस्मान या केलोब को दोनों में से कोई एक प्लेयर्स के साथ जा सकते हो। के कुजमा को अपने टीम में जरूर ट्राई कर लेना क्योंकि ये स्टार्ट करते हुए अटैकिंग खेलेंगे, अपनी टीम में ट्राई कर सकते हो। डी जीवा भी अच्छे प्लेयर्स है, ये भी स्टार्ट करेंगे तो अपने टीम में इनको भी ट्राई कर लेना। और we carry जो कल के मैच में आउट रहेंगे और आई टोड लास्ट मैच प्ले नहीं किया था, हो सकता है सेकंड लास्ट मैच भी ये प्ले नहीं करे, तो अपनी टीम में इनको ड्रॉप कर देना। बाकी डी एडजीबा के साथ चले जाना या के कुजमा को अपनी टीम में पिक कर लेना। गाइस बात करते हैं सेंटर प्लेयर की, तो सेंटर प्लेयर्स जो आपके रहने वाले हैं जे एल एन अच्छे ऑप्शन है आपको रिमांड रिबाउंड पॉइंटर ऐसी सब कुछ करते हुए नजर आएंगे। ये भी अटैकिंग खेलते हैं तो अपने टीम में इनको ट्राई कर लेना। मोबली भी अच्छे ऑप्शन है, बट इनके टीम में सभी अवेलेबल है, तो अपनी टीम में चाहो तो या तो किसी एक प्लेयर को पिक कर लेना। अगर आप मोबली को पिक करते हो तो जे एल एन को ड्रॉप कर देना, या जे एल एन को पिक करते हो तो मोबली को, क्योंकि दोनों सेम पोजीशन से खेलने वाले हैं, तो आप दोनों अच्छे ऑप्शन है, तो अपने टीम में इनको ट्राई कर लेना। गाइस बात करते हैं के पोर्जलिंग। के पोर्जलिंग भी बहुत अच्छे ऑप्शन है, ये आपको असिस्ट प्लस आपको रिबाउंड सब ये डिफेंसिंग करते हुए नजर आएंगे, स्टील ब्लॉक से भी पॉइंट दे देंगे। और गाइस आपको रिबाउंड करते हुए ज़्यादा नजर आएंगे, तो के पोर्जलिंग को चाहो तो क्रेडिट मैनेज हो जाती है तो अपनी टीम में ट्राई कर लेना, अदरवाइज इनको ड्रॉप करके किसी और प्लेयर को पिक कर लेना। और ग्राफोर्ड डी ग्राफोर्ड को आप ये बेंच से प्ले करेंगे तो इनको चाहो तो अपने टीम में ट्राई कर लेना, अदरवाइज ए गिल को ट्राई कर लेना, क्योंकि कम क्रेडिट में आपको क्रेडिट मैनेज के लिए ठीक ठाक परफॉर्म प्लेयर्स है और अच्छे परफॉर्म भी करके हुए नजर आएंगे। गाइस बात करते हैं टीम कंपटीशन की, तो टीम कंपटीशन में सबसे ये फिफ्टी फिफ्टी मुकाबले होने वाले हैं, क्योंकि दोनों टीम अच्छे कॉम्पिटिटिव है, तो कल के मैच में फिफ्टी फिफ्टी देखने को मिलेगा। मुका जीत हार बहुत ही नज़दीक से होने वाली है, इसलिए आप टीम जो बनाना वो अच्छे कॉम्बो के साथ बनाना, क्योंकि दोनों टीम अच्छे मजबूत है और काफ़ी अच्छे मैच होने वाली है कल की दोनों के बीच में। गाइस बात करते हैं सेट टीम प्रीव्यू की, तो सेट टीम प्रीव्यू की बात करते हैं हमारी हमारी जो सेट टीम प्रीव्यू रहने वाली कल के मैच में उसकी बात करते हैं। तो बिल जो है हमारे टीम में मैंने पॉइंट गार्ड से पिक किया हुआ है, एज ए वीसी पिक किया हुआ है। डायल मिचल को मैंने एसपी पिक किया हुआ है, हो सकता है इस दोनों में इंटरचेंज मैं कर दूँ, कैप्टनसी वाइस कैप्टनसी भी। और गाइस आपको स्मॉल फॉरवर्ड से प्ले करते हुए नजर आएगा आर हैचिमोरा को मैंने अपने टीम में पिक किया हुआ है और आई ओकोरो को, ये अच्छे ऑप्शन है आपको स्मॉल फॉरवर्ड में, तो ये दोनों को चाहो तो अपने टीम में एज ए क्रेडिट मैनेज करते हुए पिक कर सकते हो। और के लोब अच्छे ऑप्शन है। के कुजमा की बात करें, के कुजमा भी बहुत अच्छे ऑप्शन है, तो ये दोनों को टीम में चाहो तो पावर फॉरवर्ड से आप ट्राई कर सकते हो। और सेंटर से चाहो तो जे एल एन और ई मोबली, तो दोनों में से कोई एक को भी चाहो तो आप ट्राई कर सकते हो। बाकी अगर आप आ, मैंने सेट टीम में दोनों को पिक किया हुआ है क्योंकि दोनों अच्छे ऑप्शंस है, अगर दोनों अगर तीस तीस पॉइंट अगर देते तो आपको ठीक ठाक परफॉर्म हो जाएगा आप और आपका टीम अच्छा परफॉर्म कर जाएगी। तो ये सेट टीम है गाइस, आप भी इसको सेट करके रख सकते हो। और आप जीएल अगर चाहो तो इससे भी ट्राई कर सकते हो अल्टरनेट करके, क्योंकि कैप्टनसी वाइस कैप्टनसी अल्टरनेट करना इसमें ऑप्शंस आपके लिए मोबली के भी साथ इसमें ट्राई कर लेना, कुजमा के भी साथ ट्राई कर लेना, अच्छे ऑप्शंस है। हो सकता है यही टीम आपको जीएल में अच्छे बेस्ट परफॉर्म करते हुए नजर आएंगे। और गाइस फाइनल टीम जो आने वाली है हमारे Telegram Channel पे आएगी, इसलिए बिल्कुल भी मिस मत कीजिएगा, ज्वाइन कर लीजिएगा हमारा Telegram Channel, क्योंकि फाइनल टीम आने वाले है हमारे Telegram Channel पे। आपको वीडियो का डिस्क्रिप्शन में लिंक मिलेगा या कमेंट सेक्शन में लिंक मिलेगा, डायरेक्ट आप ज्वाइन कर सकते हो या आपको सर्च कर लेना at the rate Panther eleven A B C और ज्वाइन कर लेना हमारा Telegram channel. Thank you for watching this video, please keep your support with Panther eleven.